Welcome students, आज हम शुरुआत करेंगे फाइलम Chordata से। आप सोच रहे होंगे कि हमारा अभी हेमिकॉर्डेटा बाकी है। हेमिकॉर्डेटा मैं आपको पढ़ा दूंगा। आ, जैसे ही हम Chordata के जनरल कैरेक्टर्स स्टार्ट करेंगे, थोड़ा डिस्कशन Chordata के जनरल कैरेक्टर्स को पढ़ाने के बाद मैं हेमिकॉर्डेटा पढ़ाऊँगा। रीज़न आपके सामने क्लियर हो जाएगा कि क्यों मैं अभी हेमिकॉर्डेटा नहीं पढ़ा रहा हूँ। अभी शुरुआत में अगर मैं आपको उन्हें उसे पढ़ा दूंगा तो वो थोड़ा समझ में नहीं आएगा आपको। तो once we will begin with, will complete the discussion general characters of Chordata and then we will talk about Hemichordata. आगे चलने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि अब तक हमने Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata पढ़ लिया है। हेमिकॉर्डेटा बाकी है। ये सभी अलग-अलग फाइला है, है ना। फाइलम या फाइला मैंने आपको एक्सप्लेन किया। फाइलम सिंगुलर होता है और फाइला प्लूरल होता है। What I want to say कि पोरीफेरा से लेकर हेमिकॉर्डेटा तक जितने भी हमारे पास ये फाइला है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस, इन सभी फाइला को हम कंबाइनली नॉन Chordata कहते हैं। और एक हमारा जो इलेवेंथ नंबर का फाइलम है वो अकेला Chordata है। इसमें सारी फिशेज आएंगे, एम्फीबियंस आएंगे, रेप्टाइल्स आएंगे, एवीज यानी सारे बर्ड्स आएंगे और मैमल्स। ये सारे फाइलम Chordata में आप पढ़ने वाले हो। तो आपके दिमाग में ये क्लियर हो जाना चाहिए कि Chordata और नॉन Chordata क्या होते हैं। तो एक लास्ट फाइलम जो है हमारा इलेवेंथ नंबर का, उसके जितने भी मेंबर्स हैं उन्हें हम कॉर्डेट्स कहते हैं। और उसके अलावा जितने भी बचे हुए फाइला है हमारे पास, पोरीफेरा से लेकर हेमिकॉर्डेटा तक, ये सभी कंबाइनली नॉन कॉर्डेट्स कहलाए जाते हैं। एक चीज़ हो गई। दूसरी बात, ये जो हमारा फाइलम Chordata है, इसमें जो मोस्ट ऑफ द मेंबर्स होंगे इसके, मोस्ट बोला है बच्चों मैंने, ऑल नहीं बोला है, most members have vertebral column. जो हमारी पीछे बैकबोन होती है उसे हम वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं। तो most of the members of chordates have vertebral column. इसलिए आम बोलचाल की भाषा में हम कई बार Chordata को वर्टिब्रेटा भी कह देते हैं।
और जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं इनको हम इनवर्टिब्रेट्स भी कह देते हैं, क्योंकि इनमें किसी के भी पास वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता है। पर ये नॉन Chordata और Chordata वाला जो टर्मिनोलॉजी है वो तो बिल्कुल सही है, लेकिन ये इनवर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। मैं क्या बात बता रहा हूँ वो समझिए। मैंने यहाँ बताया आपको कि जो मोस्ट मेंबर्स ऑफ कॉर्डेट्स हैं they have vertebral column, तो उन्हें तो वर्टिब्रेटा कहने में कोई दिक्कत नहीं है। पर यहाँ देखिए आप फ्यू मेंबर्स, ये फ्यू मेंबर्स कौन से होंगे वो मैं आपको बता दूंगा, पढ़ेंगे अपन इन्हें। Few members do not have vertebral column, समझ में आया आपको? कुछ ऐसे मेंबर्स भी होंगे जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम नहीं होगा। अब ये कॉर्डेट तो हो गए पर ये वर्टिब्रेट नहीं हुए। I repeat, ये कॉर्डेट्स तो हैं पर इनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं है, इसलिए इन्हें हम वर्टिब्रेट्स कंसीडर नहीं कर सकते हैं। हाँ, ये बात और है, लूजली आम बोलचाल की भाषा में हम Chordata को वर्टिब्रेटा बोल देते हैं और नॉन Chordata को इनवर्टिब्रेट्स भी बोल देते हैं। लेकिन ये यहाँ जो हमारे फ्यू मेंबर, इन फ्यू मेंबर्स के नाम अभी मैं लेना नहीं चाहता हूँ, मैं आगे पढ़ाऊँगा आपको, ये डिटेल में हम इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। जस्ट मैं आपको अभी क्यों ये मेंशन किया कि आपके दिमाग में एक टर्मिनोलॉजी क्लियर हो जाए, कॉर्डेट्स क्या होते हैं, नॉन कॉर्डेट्स क्या होते हैं, वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं और इनवर्टिब्रेट्स क्या होते हैं। तो इन सबको इनवर्टिब्रेट्स कहने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको एक चीज़ अपने दिमाग में बिठा लेनी है कि कुछ कॉर्डेट्स भी ऐसे होंगे जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम नहीं होगा। हम इस पॉइंट को आगे और बाद में डिस्कस करेंगे। फिर आपका ये कॉन्सेप्ट, वो ये मेंबर्स कौन से हैं वो आपके दिमाग में क्वेश्चन उठ रहा होगा, हम बाद में उनके बारे में डिस्कशन करेंगे, तो ये चीज़ आपको और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगी। चलिए बच्चों, let's begin with the phylum Chordata. Phylum Chordata. अब बच्चों आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि Chordata में कौन-कौन आते हैं। अभी मैंने नाम लिया है उनका। Chordata में सभी अभी डिस्कशन किया है मैंने फिशेज, एम्फीबियंस, फ्रॉग वगैरह, उसके अलावा सारे reptiles, snakes, tortoises, lizards, turtles, इसके अलावा बर्ड्स सभी तरह की, और फाइनली मैमल्स। इन सभी को हमने Chordata में इंक्लूड किया है। तो अब क्वेश्चन ये हमारे दिमाग में आता है कि हमने इन्हें Chordata में क्यों रखा है। बच्चों ध्यान से सुनिए आप, ऑल कॉर्डेट्स जिनको भी हमने Chordata में रखा है have three fundamental chordate characters. जिस किसी भी एनिमल के पास ये तीन फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर्स होंगे उसको हम आंख बंद करके Chordata में इंक्लूड कर देंगे। I repeat, all chordates have three fundamental chordate characters. अब ये तीन फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर्स किसके पास है या क्या है? जिस किसी के पास भी ये तीन कैरेक्टर्स होंगे बच्चों, जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूँ, आंख बंद करके आप उन्हें इंक्लूड कर दीजिए Chordata में। तो लेट्स, uh, do one thing कि हम एक डायग्राम बनाते हैं, किसी भी कॉर्डेट का बना लेते हैं। uh, किसका बना रहा हूँ तो कि कॉर्डेट का बना रहा हूँ। अब कॉर्डेट में किसका बना रहा हूँ, फिश का बना रहा हूँ, एम्फीबिया का, रेप्टिलिया, तो आप भूल जाइए इनमें से ये जो डायग्राम बनेगा it will be applicable to all, all chordates. वो मछली पर भी एप्लीकेबल रहेगा और वो मैमल पर भी एप्लीकेबल रहेगा। तो that is very simple. ये देखिए सारे कॉर्डेट इस तरह के दिखाई देंगे हमें।
फाइन। तो बच्चों ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, अब आप इसको देखिए कि ये इसमें हमने क्या-क्या बना लिया है, ध्यान से सुनेंगे आप। देखिए यहाँ पर इसमें ये माउथ प्रेजेंट है और उसके बाद ये इतना जो इसका पोर्शन है यहाँ से यहाँ तक का, इसे मैं नाम दे रहा हूँ, ये एलिमेंट्री कैनाल है ना बच्चों, माउथ है, उसके बाद ये एलिमेंट्री कैनाल है, इसकी पूरी की पूरी एलिमेंट्री कैनाल इस तरह से है ना। तो ये जो पार्ट है इसको अभी हम फेरिंग्स मान लेते हैं और पीछे यहाँ पे ये इनकी एनस है, करेक्ट। अब आप देखिए ऊपर क्या है, तो ये ब्लैक कलर का ये जो पोर्शन है ये तो इनकी बॉडी वॉल हो जाएगी, फाइन। उसके बाद ये अंदर जो ग्रीन कलर का पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये बच्चों इनकी नर्व कॉर्ड है, ओके। और इस ग्रीन कलर की नर्व कॉर्ड के ठीक नीचे की तरफ ये जो हमें पिंक कलर का एक ये पोर्शन बनाया है ये बच्चों नोटोकॉर्ड है। This is what we call notochord, okay. तो अब आप देखिए कि मैं उन तीन फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर्स के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ और उन तीन फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर में से जो पहला कॉर्डेट कैरेक्टर होगा वो होगा प्रेजेंस, ध्यान से सुनेंगे, अच्छे से अपने दिमाग में बिठाएंगे, presence of dorsal tubular, dorsal tubular single and non ganglionated, non ganglionated nerve cord. Now these points are very important. आप सोच रहे होंगे, अब ध्यान दीजिए आप, इसको मैं अब इलेबोरेट करता हूँ। हमने कॉकरोच पढ़ा, अर्थवर्म पढ़ा, याद कीजिए कि कॉकरोच, अर्थवर्म या जैसे प्लेटी हेलमिन्थीज, इनमें सभी में जो नर्व कॉर्ड थी वो वेंट्रल साइड में थी, लेकिन इस बार ये जो हमारी साइड है ये डोर्सल साइड है। आपको समझना है, ये साइड जो होती है वो डोर्सल होती है, नीचे वाली जो साइड होती है सरफेस होती है इसे हम वेंट्रल कहते हैं, और ये वाला जो एंड होता है इसे हम एंटीरियर कहते हैं, और ये जो पीछे वाला एंड होता है इसे हम पोस्टीरियर कहते हैं। करेक्ट बच्चों? अब इसके अलावा दो अभी हमारी जो साइड्स हैं उनको हम लेटरल साइड्स कहते हैं। तो वो इस डायग्राम में मैं आपको ड्रॉ नहीं कर सकता हूँ क्योंकि एक स्क्रीन के ऊपर की तरफ है और एक स्क्रीन की बैक साइड में हो जाएगी। जिस तरफ हमारे दोनों जो हाथ लगे हुए हैं ना बच्चों, इनको हम लेटरल साइड्स कहते हैं। एक हमारा फ्रंट हो जाएगा। अब ह्यूमन क्या है कि ऐसे गाय की तरह या बंदर की तरह चार टांगों पे तो चलता नहीं है, खड़ा हो गया। लेकिन एनीवे जो हमारा फ्रंट है, जहाँ जो साइड है हमारा फ्रंट साइड, वो हमारा वेंट्रल साइड हो जाएगा और जो हमारी बैक है वो हमारी डोर्सल साइड हो जाएगी। जिस तरफ हमारा हेड है वो एंटीरियर हो जाएगा और जिस तरफ हमारे पीछे लेग्स हैं वो हमारा पोस्टीरियर साइड हो जाएगा और जो दोनों साइड्स हैं जहाँ हाथ लगे हुए होते हैं हमारे, वो हमारी लेटरल साइड्स हो जाएगी। Anyway come back to this part. मैं क्या बता रहा हूँ कि जो नर्वस सिस्टम है Chordata में, उसमें एक डोर्सल, ये पहला डिफरेंस आ गया। नॉन कॉर्डेट्स जो थे उनकी जो नर्व कॉर्ड थी वो वेंट्रल साइड में थी, कॉर्डेट में जो होगी वो डोर्सल साइड में होगी, वो आपको यहाँ दिख गई है। दूसरी जो हमारी नर्व कॉर्ड होती है वो ट्यूब्यूलर होती है। ट्यूब्यूलर का मतलब बच्चों ये होलो है, आपको इस डायग्राम में दिख भी रहा है, ये देखिए। और मैं आपको बता देता हूँ, इसमें मैं एक लिक्विड भी भर देता हूँ और इंटरेस्टिंग पॉइंट और बता देता हूँ कि इसका ये जो आगे वाला पोर्शन है, ये वाला जो पार्ट है, ये थोड़ा सा स्वोलन है, एनलार्ज्ड है, बड़ा है। तो let me clear it कि ये जो बड़ा वाला पार्ट है ये आगे जाके फ्यूचर में जाके ब्रेन बन जाता है। तो इवन हमारा जो ब्रेन है ना बच्चों, वो भी होलो होता है। Because what is our brain? Brain is nothing, the brain is the enlarged part, enlarged part of nerve tube. जो हमारी नर्व कॉर्ड होती है उसका जो एंटीरियर पार्ट है वही एनलार्ज हो जाता है और आगे जाके ब्रेन बना देता है। तो ये हमारा इस तरह से ब्रेन बन गया। समझ में आया? जो हमारी नर्व कॉर्ड है, इस नर्व कॉर्ड को क्योंकि ये होलो होती है तो हम इस नर्व कॉर्ड को हम न्यूरल ट्यूब भी बोलते हैं। कहाँ लिखी मैंने? ये नर्व कॉर्ड लिखा हुआ है ना, तो इस नर्व कॉर्ड की जगह हम यहाँ लिख देते हैं, इसे न्यूरल ट्यूब भी बोल सकते हैं। और आप ये समझ लीजिए कि anterior enlarged part of neural tube is our brain. समझ में आया? तो ब्रेन नर्व कॉर्ड का ही पार्ट है, एनलार्ज्ड पार्ट है। और ब्रेन भी अंदर से इस तरह से होलो है और हमारी ये जो नर्व कॉर्ड है ये भी अंदर से होलो है। लोकेशन क्या हो गई इसकी? डोर्सल साइड में है। अंदर क्या भरा हुआ है? अंदर एक लिक्विड भरा हुआ है जिसे हम सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहेंगे। ओके, तो ये लिख लें हम यहाँ पर, अंदर क्या भरा हुआ है? अंदर सी एस एफ भरा हुआ है, सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड। क्लियर बच्चों? दूसरा, मैंने यहाँ इन वर्ड्स पर आ रहे हैं वापस। हमारी नर्व कॉर्ड कैसी होती है? हमारी नर्व कॉर्ड डोर्सल होती है, एक चीज क्लियर। ट्यूबुलर होती है, ट्यूबुलर का मतलब होलो होती है। और आपने देख लिया इस डायग्राम में कि we have single nerve cord. जैसे जो इन्वर्टिब्रेट्स थे, कॉर्डेट्स थे, वहाँ हम दो पैरेलल नर्व कॉर्ड बनाते थे। हमारे पास ऐसी डबल नहीं है। वहाँ हम लिखेंगे इन्वर्टिब्रेट में हम क्या लिखते हैं? Ventral double solid ganglionated nerve cord, है ना। वो सॉलिड भी थी, पेयर्ड भी होती है और गैंग्लियोनेटेड होती है। यहाँ हमारी जो नर्व कॉर्ड है वो सॉलिड नहीं है, सॉलिड की जगह वो ट्यूबुलर है, होलो है और डबल नहीं है। We have single nerve cord और दूसरा जो नर्व कॉर्ड है वो नॉन गैंग्लियोनेटेड है। क्या आपको इसमें रेगुलर इंटरवल पर स्वेलिंग, जो स्वोलन पार्ट होते हैं, ऐसे दिखाई दे रहे हैं? इस तरह के कोई गैंग्लिया बनाए मैंने इस तरह से रेगुलर, तो कि नहीं, इसमें इस तरह का गैंग्लिया प्रेजेंट नहीं है। तो the nerve cord in chordates is dorsal, tubular, single and non ganglionated. सभी कॉर्डेट्स में, चाहे वो फिश हो, एम्फीबिया हो, रेप्टिलिया हो, एविज हो और मैमल्स हो, सभी में नर्व कॉर्ड ऐसी ही होगी। ओके, ह्यूमन में हम इस नर्व कॉर्ड को चाहे तो स्पाइनल कॉर्ड भी बोलते हैं, है ना, पर्टिकुलरली स्पाइनल कॉर्ड ही बोलते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। What is our spinal cord? तो स्पाइनल कॉर्ड कुछ भी नहीं है, जो हमारी नर्व कॉर्ड है, जो हमारी न्यूरल ट्यूब है, उसी को हम स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं। और आगे जो ऊपर की तरफ इसका एक्सटेंड एनलार्ज्ड पार्ट है उसे हम ब्रेन कहते हैं। Okay, now come to the second fundamental chordate character. ये पहला हो गया। दूसरा जो फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर है वो है प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड।
प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड। अब आप पूछेंगे कि ये नोटोकॉर्ड क्या है, लेट मी टेल यू बच्चों, इधर देखिए, इस डायग्राम में मैंने ये पर्पल कलर की एक थिक रोड लाइक स्ट्रक्चर बनाया है। इस स्ट्रक्चर को हम नोटोकॉर्ड कहते हैं। जो हमारा पहला कॉर्डेट एनिमल था, उस पहले कॉर्डेट एनिमल में बोन्स, कार्टिलेज, ऐसे बाहर कोई स्केलेटन कुछ भी नहीं था। तो जो अर्ली कॉर्डेट्स हमारे थे, फर्स्ट कॉर्डेट्स जो थे हेमिकॉर्डेटा के बाद, जो जैसे ही हेमिकॉर्डेटा खत्म होता है Chordata की शुरुआत होती है। और जो पहले कॉर्डेट्स थे, आप सोच रहे होंगे कि पहले कॉर्डेट फिशेज होगी, नहीं बच्चों, फिशेज से पहले भी कुछ छोटे-छोटे कॉर्डेट्स थे जिनके पास बोन्स या कार्टिलेज जैसा कोई स्केलेटल सिस्टम प्रेजेंट नहीं था। तो उनकी बॉडी को सपोर्ट देने के लिए उनके पास एक solid solid rod like structure थी जो कि मेसोडर्म से डिराइव्ड है। ओरिजिन उसका क्या रहेगा? मेसोडर्म से बनती है। आप जानते हो हमारे पास तीन जर्म लेयर्स है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म। नोटोकॉर्ड का ओरिजिन किससे होता है? नोटोकॉर्ड का ओरिजिन मेसोडर्म से होता है। और सॉलिड स्ट्रक्चर है, रोड लाइक स्ट्रक्चर है, और फंक्शन क्या है इसका? बॉडी को सपोर्ट। अब ये सोचिए आप, ये हमारा छोटा सा एनिमल है, इतना सा, तो अब इस एनिमल को इसमें कोई बोन वगैरह कुछ है नहीं, तो बॉडी को शेप किससे मिलेगा? इलोंगेटेड बॉडी है, कौन इसको, अ, थोड़ा सा सपोर्ट देगा? तो सपोर्ट देने के लिए ये नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। हर कॉर्डेट में ये नोटोकॉर्ड कंपल्सरीली प्रेजेंट है। भाई ये जो वर्ड आया ना Chordata, phylum Chordata eleventh number का, Chordata का मतलब ही है all animals having notochord are included in Chordata. तो ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हो गया हमारे पास, है ना। जो तीन Fundamental Chordate Characters हैं, इनकी कोई सीक्वेंस नहीं है कि पहला कौन सा होगा, दूसरा कौन सा होगा, तीसरा कौन सा होगा, और हमको लिखते समय नंबर डालना पड़ेगा one two three, but these three characters are equally important. इसमें आप इसको फर्स्ट सेकंड थर्ड सीक्वेंस नहीं दे सकते हो, है ना। जो तीन कॉर्डेट कैरेक्टर मैं अभी आपको पढ़ाने जा रहा हूं, they are compulsorily present in all chordates. तो प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड। अब आप बोलोगे, अपने आप को कंपेयर करो और आप देखो कि आपके पास नोटोकॉर्ड है या नहीं। तो कई बच्चे क्या करते हैं कि जो हमारा पीछे हड्डियों से बना हुआ एक वर्टिब्रल कॉलम जो है, हमारी बैकबोन जो है, उसको वो नोटोकॉर्ड समझ लेते हैं। गलत, एब्सोल्युटली गलत, ऐसा नहीं है। नोटोकॉर्ड अलग चीज़ है, वर्टिब्रल कॉलम अलग चीज़ है। शुरू शुरू के जो कॉर्डेट्स थे, अर्ली कॉर्डेट्स जो थे, फर्स्ट कॉर्डेट्स जो थे, उनके पास बोन्स और कार्टिलेज नहीं हुआ करती थी। तो उनकी लाइफ में through out the life body को सपोर्ट देने के लिए नोटोकॉर्ड ही हुआ करती है। फिर बाद में जैसी फिशेज, एम्फीबिया, रेप्टिलिया जो एडवांस हायर कॉर्डेट्स का इवोल्यूशन हुआ, तो बॉडी क्या है, थोड़ी और बड़ी हो गई, थोड़ी और कॉम्प्लिकेटेड हो गई। ऐसे में बॉडी को सपोर्ट देने के लिए उनके पास बोन्स और कार्टिलेज भी आ गई, उनके पास एक वर्टिब्रल कॉलम भी आ गया। ऐसे में उन्हें नोटोकॉर्ड की रिक्वायरमेंट नहीं रही। लेकिन बच्चों ध्यान रखना है हमको कि बाद के जितने भी कॉर्डेट्स हैं उनकी एम्ब्रियोनिक लाइफ में एक बार नोटोकॉर्ड बनती जरूर है, एक बार जरूर प्रेजेंट रहेगी, वो बनेगी, बाद में वो नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम से रिप्लेस हो जाएगी। ध्यान रखें, notochord do not get convert into vertebral column. I am saying that the notochord is replaced by vertebral column, है ना, डीजनरेट हो जाएगी और उसके बाद वर्टिब्रल कॉलम बन जाएगी। अच्छा, एक चीज़ और आप अपने दिमाग में बिठा लेना, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे। सोचिए, मैं यहाँ बनाता हूँ, इस डायग्राम को हम नहीं डिस्ट्रॉय करते हैं, बिगाड़ते नहीं, एक दूसरा डायग्राम मैं वापस बना लेता हूँ, हमें कुछ देर नहीं लगेगी, चीज़ें हमें अच्छे से समझनी है। ये लीजिए, तो मैं ज़्यादा चीज़ें अभी पूरा का पूरा नहीं बनाना चाह रहा हूँ, मुझे जो मेन पार्ट बनाना है वो बना के बताता हूँ कि ये हमारे पास न्यूरल ट्यूब हो गई और ये आगे वाला जो पोर्शन है ये पूरा का पूरा ब्रेन हो गया, इट्स ओके, ठीक है, हम्म, इसको अभी ज़्यादा वो नहीं करेंगे हम। और यहाँ नीचे की तरफ ये देखिए नोटोकॉर्ड हो गई और उसके बाद ये इसकी, ओह, इसको भी there are so many troubles, क्या करें। उसके बाद ये देखिए इसकी यहाँ पर फेरिंग्स और ये एलिमेंट्री, अभी मेरे को फेरिंग्स और एलिमेंट्री कनाल से कोई लेना देना नहीं, मेरा आप ध्यान यहाँ दीजिए। तो ये रही हमारी नोटोकॉर्ड। अब मैं ये बता रहा हूँ आपको कि जैसे जो हायर कॉर्डेट्स है, जैसे फिशेज के बाद के मतलब या एम्फीबिया रेप्टिलिया, उनमें क्या होगा, ये पोर्शन पूरा गायब हो जाएगा, बनेगी जरूर एम्ब्रियोनिक लाइफ में एक बार नोटोकॉर्ड जरूर बनेगी, आप इसको अपने दिमाग में फिट करके रखें। देयर इज नो कॉर्डेट। और बाद में जाके एक वर्टिब्रल कॉलम आएगा जो हड्डियों से बना होगा, बोन से बना होगा या कार्टिलेज से बना होगा। उसकी लोकेशन क्या होगी वो भी समझिए। हमें जैसे ही बोन बनेगी तो उस बोन से आप देखिए कि दो स्ट्रक्चर बनेंगे, है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ा रहा हूँ, अपने दिमाग में अच्छे से फिट करके रखें, थोड़ा टाइम लगेगा, कोई बात नहीं, ध्यान से समझें। ये देखिए, यहाँ हड्डी का एक बॉक्स बनेगा ब्रेन को सपोर्ट करने के लिए। बोन से एक बोन का बना हुआ एक बॉक्स इवॉल्व हो जाएगा। इसको तो हम नाम देंगे क्रेनियम, इसको तो हम नाम देंगे क्रेनियम। और ये बोन का भी बना हो सकता है या कार्टिलेज का भी बना हुआ हो सकता है। तो brain will be protected by cranium. और उसके बाद जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड है, यानी कि जो हमारी नर्व कॉर्ड है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए अंगूठी की तरह जो हमारी रिंग्स होती है, रिंग्स की तरह बोन का एक, बोन का या कार्टिलेज का एक इस तरह से स्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा। ये देखिए आप, है ना, ये कुछ छोटी-छोटी बोन्स हैं जो इस नर्व कॉर्ड को चारों ओर से कवर कर रही है। ये ऐसी होती, मैं, मैं इसका शेप बना के बताता हूँ आपको। देखिए ये इस तरह की होगी, ये नॉर्मली इस तरह से इसका शेप होता है, सिंपल सा इसका। ये एक मिनट, इसको थोड़ा सा सही कर देते हैं। इस तरह से इसका शेप होगा, इस तरह की एक बोन होगी बच्चों। तो सेंटर में ही इस बोन के अंदर ये आपको पूरा एक गैप दिखाई दे रहा है, इसको हम वर्टिब्रल कैनाल कहेंगे। और बाकी ये पूरा सॉलिड पोर्शन है, है ना। तो इस तरह की ये जो स्ट्रक्चर है, रिंग लाइक है ऑलमोस्ट, है ना। रिंग में रिंग ऐसी होती है सिंपली, यहाँ ऊपर की तरफ, इसमें यहाँ साइड में भी कुछ निकले होंगे। ये सब अब मैं आपको स्केलेटल, स्केलेटल सिस्टम जब पढ़ेंगे हम, उस समय इन सब पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। अभी वापस यहाँ आ जाए, आपको समझ में आना चाहिए कि ये जो चीज़ है ये यहाँ लगी हुई है। ओह, ये जो वर्टिब्रा है, इस सिंगल बोन को हम वर्टिब्रा कहते हैं, इस सिंगल को हम वर्टिब्रा कहते हैं। और ये पूरा का पूरा क्या बन गया आपका, वर्टिब्रल कॉलम बन गया। तो नोटोकॉर्ड कहाँ गई? नोटोकॉर्ड है ही नहीं बेटा, है ना। नोटोकॉर्ड जो है वो डिजनरेट हो जाएगी, डिसअपियर हो जाएगी। और जो काम नोटोकॉर्ड को करना था, बॉडी को सपोर्ट देने का, वो काम फिर अब ये वर्टिब्रल कॉलम करेगा। तो कई बच्चे क्या होते हैं कि वर्टिब्रल कॉलम, और स्पाइनल कॉर्ड में भी कंफ्यूज होते हैं कि ये वर्टिब्रल कॉलम क्या होता है और स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है। तो ध्यान से सुन लें और समझ लें कि जो सेंटर में न्यूरल ट्यूब जा रही है, जो हमारा नर्वस ब्रेन से एक्सटेंड हो रही है वो है ना, वो तो हो गई हमारी न्यूरल ट्यूब या नर्व कॉर्ड है, और उसको चारों ओर से कवर करने के लिए बोन्स की जो रिंग्स हैं और एक कंटिन्यूसली वो सीरीज से लगी हुई रिंग्स हैं, उस सीरीज को हम वर्टिब्रल कॉलम कहेंगे। तो इससे क्या हुआ कि हमारा नर्व कॉर्ड जो है, जो न्यूरल ट्यूब है या जो स्पाइनल कॉर्ड है, वो अच्छे से प्रोटेक्टेड हो गई। अच्छा, एक क्वेश्चन हमारे दिमाग में ये भी आएगा, ये ऐसे अलग-अलग यूनिट्स क्यों हैं, एक सॉलिड क्यों नहीं बना? अगर सॉलिड, सॉलिड एनक्लोजन बन जाता, एक पाइप ही बन जाता बोन का, तो फिर हमारी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं रहती बच्चों। तो वर्टिब्रल कॉलम जो है वो छोटे-छोटी बोन्स का बना हुआ है, so that it permits some sort of flexibility to the body. Spinal cord को तो प्रोटेक्ट कर दिया गया वर्टिब्रल कॉलम से, ब्रेन को किससे प्रोटेक्ट किया? ब्रेन को प्रोटेक्ट किया गया क्रेनियम से। क्रेनियम को हम एक और नाम से जानते हैं, ब्रेन बॉक्स भी कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब मैं क्या करता हूँ, इस डायग्राम को एक बार हटा देता हूँ, आप अपने दिमाग में क्लियर कर लें नोटोकॉर्ड कहाँ गई। हमारे ये, ये ह्यूमन का भी एम्ब्रियो हो सकता है, ये फिश का भी हो सकता है, फ्रॉग का भी हो सकता है। हम इन, इन सभी एनिमल्स में क्या होगा कि एक बार एम्ब्रियोनिक लाइफ में नोटोकॉर्ड बनेगी और बाद में जब बोन्स और कार्टिलेज से इनका क्रेनियम और वर्टिब्रल कॉलम और ये बाकी के स्ट्रक्चर बनने लगेंगे तो नोटोकॉर्ड डिसअपियर हो जाएगी। Is that clear? Okay, let me delete this diagram, अब हमें इसकी ज़रूरत नहीं रही। Fine, come back to the second chordate character, presence of notochord. अब यहाँ मैं क्या कर रहा हूँ बच्चों, आगे इसमें लिख रहा हूँ कि presence of notochord at at any developmental stage, यानी कि चाहे एम्ब्रियोनिक लाइफ में हो चाहे एडल्ट में, क्योंकि जो अर्ली कॉर्डेट्स थे, है ना, जो अर्ली कॉर्डेट्स जो रहेंगे जिनके पास बोन्स और कार्टिलेज नहीं होगी, उनके पास लाइफ लॉन्ग नोटोकॉर्ड प्रेजेंट रहेगी। लेकिन जो बाद के कॉर्डेट्स होंगे, फिशेज, एम्फीबिया, इनमें क्या होगा बच्चों की एम्ब्रियोनिक लाइफ में नोटोकॉर्ड होगी और बाद में जब वो एडल्ट्स में डेवलप होंगे धीरे धीरे, उससे पहले ही उनमें नोटोकॉर्ड डिजनरेट हो जाएगी and it is replaced by vertebral column. तो इसलिए मैंने ये लिखा है, what is second chordate character? Presence of notochord at any developmental stage, यानी लाइफ में एक बार नोटोकॉर्ड आनी जरूर चाहिए। तो ये हो गया हमारा डायग्राम को देखिए, सेकंड कॉर्डेट कैरेक्टर ये हो गया, है ना। अब आते हैं हम नोटोकॉर्ड के बारे में, दो पॉइंट और लिख दें। What is notochord exactly? The notochord is a solid rod like structure, solid होता है, रोड लाइक स्ट्रक्चर है, एंड ओरिजिन क्या है बच्चों, and mesodermal in origin, correct. दो कॉर्डेट कैरेक्टर हो गए। तीसरे कॉर्डेट कैरेक्टर पर आते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। ये देखिए, ये जो एनिमल है इसमें यहाँ पर ये आपको इसकी फेरिंग्स दिखाई दे रही है। ओके बच्चों, अब मैं क्या करने वाला हूँ ध्यान से सुनना, आप समझना अच्छे से। यहाँ से मैं इस एनिमल का सेक्शन काटूंगा, करेक्ट, और हमारा व्यू जो होगा वो हमारा सामने से होगा। हम इसको सामने इस जगह से मैं काटूंगा और उसके बाद इधर से मैं इसको देखूंगा। समझ में आया आप लोगों को? तो लेट्स ड्रॉ दिस डायग्राम कि सामने से देखने पर ये कैसा दिखाई देगा। नीचे आ जाते हैं, थर्ड कॉर्डेट कैरेक्टर पढ़ने से पहले यहाँ हम देखते हैं उस एनिमल का सेक्शन काट रहे हैं। तो देखो वही कलर यूज़ करूँगा मैं, सबसे बाहर ब्लैक कलर की बॉडी वॉल है उसकी, एग्री। वापस आ जाओ ऊपर, देखो ये, ये, ये ब्लैक कलर का पार्ट है, तो बाहर की तरफ इसकी ब्लैक कलर की बॉडी वॉल हो गई। मैं एक बार इसको थोड़ा सा थिक करना पड़ेगा, तो ये देखिए इसकी हम्म, ब्लैक कलर की बॉडी वॉल हो गई। ऊपर इसमें ग्रीन कलर की नर्व कॉर्ड आएगी, है ना, तो यहाँ पर वो होलो नर्व कॉर्ड उसका वो भी दिखाई देगी, जब आप सेक्शन काटोगे तो बिल्कुल दिखाई देगी। उसके ठीक नीचे सॉलिड रोड लाइक मीजोडर्म भी आपको ये दिखाई देगी, तो ये रही उसकी मीजोडर्म, नोटोकॉर्ड सॉरी। तो देखिए आप, ये पार्ट हो गया, न्यूरल ट्यूब हो गई और ये नोटोकॉर्ड हो गया। तीन चीज़ें मैंने बना ली। अब हमारे पास ये फेरिंग्स बनेगी वहाँ पे, तो फेरिंग्स का कलर मैंने पर्पल यूज़ किया है, तो यहाँ पे भी मैं फेरिंग्स को पर्पल कलर से बनाऊंगा। ये देखिए, ये इसकी फेरिंग्स हो गई, ठीक है बच्चों। और ये क्या होगा, ये तो पोर्शन जो होगा ये तो बच्चों आपको पता ही है, हमेशा से पढ़ाया, सिलोम होगी, है ना, ये सिलोम हो जाएगी। अब आप ध्यान से सुनिए बच्चों, एम्ब्रियोनिक लाइफ में क्या होगा कि इसका ये वाला जो पोर्शन है, ये फेरिंग्स की जो वॉल है बच्चों, ये थोड़ा बाहर की ओर ग्रो करेगी, इस तरह से इधर ग्रो करने लगेगी, इधर भी ग्रो करने लगेगी। जिस समय ये फेरिंग्स इस तरफ बाहर की तरफ ग्रो करती है, ठीक उसी समय ये जो बाहर से बॉडी वॉल है ना इसकी, वो भी अंदर की ओर ग्रो करेगी। तो कैसे ग्रोथ होगी वो देखिए, मैं बताता हूँ आपको।
ये देखिए, ये इस तरह से अंदर की ओर ग्रो करने लगेगी। Got it. फिर क्या होगा, एक पॉइंट आएगा कि ये और ये दोनों, ये इस तरफ मूव कर रही है और ये इस तरफ मूव कर रहे हैं, तो दोनों आपस में एक पॉइंट ऐसा आएगा जब ये टकराएंगे। तो देखिए मैं वो बना ही देता हूँ कि अब देखिए क्या हुआ। आप ध्यान से इसको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ और let's see कि ये ग्रो करते हुए यहाँ से यहाँ तक आ गई और अंदर से जो हमारी फेरिंग्स है उसकी जो वॉल है वो भी ग्रो करते हुए, फेरिंग्स जो है वो भी ग्रो करते हुए यहाँ तक आ गई। क्या हुआ, दोनों आपस में एक दूसरे के साथ टकरा गए। जैसे ही ये आपस में एक दूसरे के साथ टकराएंगे बच्चों, इनका बीच का जो पोर्शन होगा वो सारा डिसॉल्व हो जाएगा और ये इसके साथ इस तरह से और ये इसके साथ इस तरह से फ्यूज़ हो जाएगा। Is that clear? इधर भी ऐसा ही होगा, है ना, इधर भी ये इसी तरह से हो जाएगा, ये यहाँ तक आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा और ये आपस में इसके साथ इस तरह से फ्यूज़ हो गए। अब आपने क्या देखा कि ये, ये जो फेरिंग्स की कैविटी है, ये जो ल्यूमन है, ये बाहर के एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में आ गई। ठीक है बच्चों, अब वापस मैं ऊपर वाले डायग्राम में जा रहा हूँ। ध्यान दीजिए कि अब हमारे पास ये जो फेरिंग्स है, इस फेरिंग्स में, इस फेरिंग्स में यहाँ पर कुछ इस तरह से, ओके, यहाँ पर इस तरह के कुछ ओपनिंग्स होगी। फेरिंग्स की वॉल जो है उसमें इस तरह की कुछ ओपनिंग्स होगी। अब ये ओपनिंग्स है ना बेटा, ये ये वाली ओपनिंग है, ये वाली ओपनिंग है। अब इस डायग्राम में तो मैंने जहाँ से सेक्शन काटा है एक ही दिखाई दे रहा है, लेकिन ऐसा एक ही जगह नहीं होगा, पीछे बैक साइड में और कुछ आगे की तरफ भी होगा, है ना। तो आपको ये इस तरह की फेरिंग्स की जो वॉल है उसमें परफोरेशंस दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, ये इधर भी होंगे और इसकी जो ऑपोजिट वॉल होगी उधर भी होंगे, क्योंकि मैंने अभी डायग्राम में आपने दोनों तरफ मैंने आपको इन परफोरेशंस के बारे में बताया। अगर ये इस डायग्राम में क्या हो रहा है बच्चों कि हमने एनिमल को, को काटा हुआ है और हम अंदर से देख रहे हैं एनिमल को। इनकेस अगर मैं इस एनिमल को बाहर से देखूं तो ये एनिमल मेरे को बाहर से ऐसा दिखाई देगा बच्चों। ये देखिए बाहर से ये एनिमल कैसा दिखाई देगा, तो बाहर से ये एनिमल मुझे ऐसा दिखाई देगा।
That's it. मुझे अभी इसमें और कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, अंदर की नर्व कॉर्ड नहीं दिखाई दे रही है, न्यूरल ट्यूब नहीं दिखाई दे रही, नोटोकॉर्ड नहीं दिखाई दे रही, एलिमेंट्री कैनाल नहीं दिखाई दे रही, लेकिन हाँ मुझे यहाँ बाहर कुछ ओपनिंग्स ज़रूर दिखाई देगी, बाहर भी दिखाई देगी। अगर इन ओपनिंग में मैं अपनी पेंसिल डालूं, यहाँ से सपोज कि आप देखना चाहो कि मैं इस जगह पर यहाँ अंदर इसमें एक पेंसिल डालना चाहता हूँ, तो बच्चों जैसे ही आप अपनी पेंसिल इसमें डालोगे, do you know ये पेंसिल कहाँ निकलेगी? आपने वो जो पेंसिल डाली है वो यहाँ से डाल रहे हो, इधर इस डायग्राम में आ जाते हैं, इधर देखिए बच्चों, यहाँ से आप वो पेंसिल डाल रहे हो तो ऑब्वियसली वो पेंसिल सीधे उसकी फेरिंग्स में निकलेगी। आया समझ में? और ऑल्सो वन मोर थिंग, आप क्या करो बच्चों कि इस डायग्राम को ध्यान से देखो, ये इसका जो माउथ आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ये इसका माउथ यहाँ आपको दिखाई दे रहा है, इसको मैं ये इसका माउथ बना देता हूँ। इस जगह से आप अपनी अगर फिंगर डालोगे तो ये फिंगर अंदर जाएगी सीधे फेरिंग्स में, और फिर वहाँ आप अपनी फिंगर को बेंड करोगे तो वो इस जगह से आपकी फिंगर इसमें से बाहर आ जाएगी बच्चों। आया समझ में आया? I hope कि आपको ये अब ये चीज़ अच्छे से समझ में आई। इस डायग्राम को देखें आप, वापस इधर आ जाए हमारे पास, ये रहा डायग्राम। तो कि आपने यहाँ से अपनी फिंगर डाली तो वो फेरिंग्स में जाएगी, और फेरिंग्स की जो वॉल है वो दोनों तरफ से पंक्चर्ड है, परफोरेशन है, उसमें अगर आप फिंगर डालोगे तो वो जो फिंगर है वो एकदम से बाहर निकलेगी, बॉडी वॉल से भी बाहर निकलेगी। समझ में आया आपको कि आप अपने फिंगर को मुंह से डालेंगे फेरिंग्स तक जाएगी, फेरिंग्स की वॉल में कई सारे छेद है, वहाँ से आप अपनी फिंगर को बेंड करेंगे और बाहर निकालने की कोशिश करेंगे तो वो आपको यहाँ से वो फिंगर बाहर निकलती हुई महसूस हो जाएगी, वो निकल जाएगी बाहर। क्लियर हो गया? Very good. इन ओपनिंग्स को हम अब, अब मेन पॉइंट पर आते हैं कि इन ओपनिंग्स को कहते क्या है। इन ओपनिंग्स को हम फेरिंजियल गिल स्लिट्स कहते हैं, फेरिंजियल गिल स्लिट्स कहते हैं। अब देखो ये गिल वर्ड आ गया, मैं अब आपको समझाना जा, जा रहा हूँ कि इसमें होगा क्या। ये जो एनिमल्स होंगे ये यहाँ से अपने मुंह से पानी भरेंगे, मुंह में पानी पिएंगे, पानी पहुंचेगा कहाँ? सीधा पानी फेरिंग्स में आ जाएगा। जैसे ही ये पानी फेरिंग्स में आएगा बच्चों, उसके बाद ये उस पानी को यहाँ आगे नहीं भेजेंगे, एलिमेंट्री कैनाल में नहीं भेजेंगे, बल्कि ये उस पानी को फेरिंग्स में भरने के बाद यहाँ आ जाते हैं। देखिए एक मिनट, इसको थोड़ा सा क्लियर करता हूँ मैं, इनको हटाता हूँ मैं, ये देखिए। तो जैसे ही पानी यहाँ आया है ना, यहाँ से अब वो आगे पीछे नहीं जाएगा, बल्कि इस पानी को यहाँ से बाहर निकालेंगे। वही फिंगर वाला कि आपने मुंह से फिंगर इसकी फेरिंग्स तक पहुँचाई और फेरिंग्स में आपने अपनी फिंगर को बेंड करके बाहर निकाला, तो वो जो छेद है वहाँ से आपने फिंगर को बाहर निकाला, एकदम बाहर आ जाएगी। एग्जैक्टली इनमें होता क्या है बच्चों कि ये जो एरिया है, हम्म, पता नहीं, अ, एक ऐसा क्यों हो रहा है, चलो एनीवे मैं ये ले लेता हूँ। ये जो एरिया है, ये वाला एरिया, यहाँ पे बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं। इस जगह पर कई सारे ब्लड वेसल्स होते हैं, करेक्ट। होगा क्या, मुंह में जो पानी आया उस पानी में खूब सारा ऑक्सीजन है, इन्होंने बाहर से पानी पिया। अब वो पानी जब यहाँ से बाहर निकलेगा तो उस समय क्या होगा बच्चों कि उस पानी में से जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन यहाँ चली जाएगी, इस ब्लड में चली जाएगी, ओके। और इस ब्लड में जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है वो कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड भी है, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ रिलीज़ कर दी जाएगी। तो ऐसे में जो पानी अब यहाँ से बाहर निकलेगा इसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड सारी बाहर निकल जाएगी। मुंह से जो पानी इन्होंने अंदर लिया है उस पानी में ऑक्सीजन प्रेजेंट थी, वो पानी सीधा फेरिंग्स में गया, फेरिंग्स से वो पानी अब पीछे एलिमेंट्री कैनाल में नहीं जाएगा बच्चों, समझिए आप इस चीज़ को। यहाँ इस डायग्राम पर वापस आ रहे हैं हम, और ध्यान से समझना कि जो पानी इन्होंने पिया है, हम्म, ये देखिए, जो पानी यहाँ से अंदर जाएगा वो पानी इनसे बाहर निकलेगा। अच्छा, ये फेरिंजल गिल स्लिट्स, लेकिन ये फेरिंजल गिल स्लिट्स सीधी बाहर जाके ओपन हो रही, बॉडी से बाहर निकल रही, जैसा कि मैंने आपको समझा दिया। तो वो पानी गिल्स से, गिल से होके बाहर निकल जाएगा। और मीनवाइल जब वो इस पार्ट से पानी, इस पार्ट से वो पानी जब यहाँ से लेकर यहाँ तक वो जो पानी फ्लो करेगा, इस ड्यूरेशन में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज हो जाएगा। आपने एक्वेरियम में मछलियों को तैरते हुए देखा होगा, जब आप देखते हो कि जब मछलियाँ वो लगातार अपना मुंह हिलाती है और पानी पीती रहती है, तो बच्चों वो मछलियाँ लगातार पानी पी क्यों रही है? बेसिकली वो पानी को पी के आगे पेट में, इंटेस्टाइन में आगे ट्रांसफ़र नहीं करती, वो मुंह से पानी पीती है, फेरिंग्स तक पानी जाएगा और फेरिंग्स के बाद वो जो फेरिंजल गिल स्लिट्स हैं उन स्लिट से वो पानी बाहर आ जाएगा। आया समझ में? यहाँ दो वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, गिल्स और गिल स्लिट्स। तो ये जो ओपनिंग आपको दिखाई दे रही है इनको तो गिल स्लिट्स कहेंगे, और ये जो पूरा एरिया है जहां पर गैसियस एक्सचेंज हो रहा है ये इनके गिल्स कहलाए जाते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो तीसरा जो कोर्डेट कैरेक्टरिस्टिक है, main important fundamental chordate characteristic जो है वो बच्चों presence of, presence of pharyngeal gill slits, presence of pharyngeal gill slits, ठीक है। कई बार यूँ भी कहते हैं the pharynx, the pharynx is perforated. तो ठीक है, फेरिंग्स में कुछ छेद होते हैं तो वो परफोरेशन हो गए, लेकिन उन परफोरेशंस को वैसे कहते क्या है हम, गिल स्लिट्स। और यहाँ मैं एक और वर्ड यूज़ कर लेता हूँ, एक और बता देता हूँ कि पेयर्ड, है ना। तो ये भी हमको ध्यान रखना है बच्चों कि ये जो गिल स्लिट्स होते हैं ये पेयर्ड होते हैं, ये लेफ्ट साइड में भी होंगे और राइट साइड में भी होंगे। अब आप बोलोगे मैं Chordata में हूँ, हमारे पास तो गिल स्लिट्स नहीं है। अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, जो अर्ली कॉर्डेट्स थे जो पानी में रहते हैं, उसके बाद जो, उम, फिशेज हैं, और फिशेज के बाद एम्फीबिया जो एक्वेटिक एम्फीबियंस हैं या जिनके इनके जो लार्वल स्टेजेस होती हैं, उन सब में ये फेरिंजियल गिल स्लिट्स होंगे। और बाद के जो कॉर्डेट्स हैं, जैसे, उम, रेप्टाइल्स हो गए जो ज़मीन पे रहते हैं, बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए जो सब ज़मीन पे रहते हैं, इनमें क्या होगा बच्चों कि इनमें रेस्पिरेशन के लिए लंग्स आ जाते हैं और गिल्स से रेस्पिरेशन नहीं होगा, तो गिल्स इनमें एडल्ट में नहीं पाए जाते हैं। बट इंटरेस्टिंगली इवन ह्यूमन की एम्ब्रियोनिक लाइफ में भी एक बार हमारी फेरिंग्स में गिल स्लिट्स बनते हैं और बनने के कुछ समय बाद वो वापस डीजनरेट हो जाते हैं, वो, वो डिसअपियर हो जाते हैं और हमारे पास एक पूरा नया रेस्पिरेटरी सिस्टम, लंग्स वगैरह वो बन जाते हैं। But remember one thing, even we mammals, birds और रेप्टाइल्स जो लैंड एनिमल्स हैं, जो ज़मीन पर रहते हैं और जो लंग्स से रेस्पिरेशन करते हैं, उनकी भी एम्ब्रियोनिक लाइफ में एक बार फेरिंजियल गिल स्लिट्स डेफिनेटली बनती है, बाद में वो क्लोज हो जाती है, डिसअपियर हो जाती है। और एक बड़ी मज़ेदार बात बताऊं मैं आपको कि कुछ ह्यूमंस में ऐसे बच्चे भी पैदा हो जाते हैं जिनके फेरिंजियल गिल स्लिट्स, आ, अच्छी तरह से बंद नहीं हो पाते हैं और कुछ, कुछ एबनॉर्मलिटी की वजह से ऐसा हो जाता है। तो जब वो बच्चे पैदा होते हैं तो कान के पीछे जो नेक वाला एरिया होता है वहाँ पे कुछ ओपनिंग्स रह जाती है वो बच्चों, और उनको फिर हम सर्वाइकल फिस्चुला कहते हैं। ऐसे ह्यूमंस भी पैदा हो जाते हैं। तो ये presence of cervical fistula confirm कर रहा है कि हाँ हमारी एम्ब्रियोनिक लाइफ में गिल स्लिट्स थे लेकिन वो ढंग से बंद नहीं हुए, तो, अ, बाद में सर्जरी करके उसको बंद कर दिया जाता है। वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, ज़्यादा डैमेज नहीं होता है उसमें बच्चे को, लेकिन इससे कन्फर्म हो रहा है कि हमारी एम्ब्रियोनिक लाइफ में फेरिंजियल गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं। समझ में आया? तो यहाँ मुझे अब ऐड करना पड़ेगा कि presence of paired pharyngeal gill slits at any developmental stage. ये हमारा थर्ड कॉर्डेट कैरेक्टरिस्टिक हो गया। तो मैंने आपको बताया कि we have three fundamental chordate characters. पहला, presence of dorsal tubular single non ganglionated nerve cord, यानी कि जो नर्व कॉर्ड होगी डोर्सल साइड में होगी, ट्यूबुलर होगी यानी कि होलो होगी, एक ही होगी, सिंगल ही रहेगी और उसमें जगह जगह गैंग्लिया प्रेजेंट नहीं होंगे, वो स्मूथ एक जैसे डायमीटर की होगी, डायमीटर की होगी। Is that clear? दूसरा कॉर्डेट कैरेक्टर क्या हुआ? Presence of notochord. Again उसमें मैं लिख रहा हूं एट एनी डेवलपमेंटल स्टेज, है ना, पूरी लाइफ प्रेजेंट हो जरूरी नहीं हो, एम्ब्रियोनिक लाइफ में होगी, एडल्ट में नहीं होगी। और कुछ कॉर्डेट तो ऐसे भी होंगे जिनमें लाइफ लॉन्ग परसिस्ट करेगी, वो मैं आपको पढ़ाऊंगा कि कौन-कौन से ऐसे एनिमल है भाई जिनमें बोन्स कार्टिलेज नहीं बनने वाली है, उनमें तो ये throughout the life persist करेगी। करेक्ट बच्चों? और तीसरा जो फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर है वो है presence of paired pharyngeal gill slits, again at any developmental stage, at any developmental stage, क्योंकि थ्रू आउट लाइफ ये नहीं रहते। एक्वेटिक मैमल्स जो होंगे लाइक फिशेज जो होंगी या इवन आपके उससे पहले के जो कॉर्डेट्स होंगे उनमें ये throughout the life present रहेगी। लेकिन जो टेरेस्ट्रियल कॉर्डेट्स होंगे जिनमें लंग्स से रेस्पिरेशन होता है उनमें ये गिल स्लिट्स एम्ब्रियोनिक लाइफ में होगी और फिर डिसअपियर हो जाएगी। करेक्ट बच्चों? Now come to the fourth chordate character. Fourth chordate character. अब आप बोलोगे कि सर ये कहाँ से पैदा हो गया? आपने कहा कि तीन ही तो कॉर्डेट, तीन ही तो कॉर्डेट कैरेक्टर है। मेरी बात पर ध्यान दीजिएगा बच्चों, मैंने कहा fundamental chordate character, fundamental chordate character हमारे पास तीन है, पर एक चौथा कॉर्डेट कैरेक्टर और है जिसे हम फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर नहीं कहते हैं, लेकिन ये भी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। और इसको नाम क्या दिया जाता है? इसको कहते ही हम फोर्थ कॉर्डेट कैरेक्टर। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि which is fourth chordate character, तो ऊपर वाले तीन में से नहीं लेना है, उन तीन की सीक्वेंस इंपॉर्टेंट नहीं। यहाँ आप इसमें कोई फर्स्ट कॉर्डेट कैरेक्टर कौन सा है, सेकंड कौन सा है, थर्ड कौन सा है, नहीं बच्चों, ये तीनों के तीनों हमारे पास फंडामेंटल कॉर्डेट कैरेक्टर है। इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड है नहीं, मैं इनको किसी को भी ऊपर नीचे रख सकता हूँ, है ना, इनका सीक्वेंस चेंज की जा सकती है, नोटोकॉर्ड को ऊपर रख लो। These are equally important. इनके बाद कौन सा इंपॉर्टेंट कॉर्डेट कैरेक्टर होगा? इनके बाद हमारे पास जो फोर्थ कॉर्डेट कैरेक्टर है वो है presence of पोस्ट एनल टेल, ये हमारा फोर्थ कॉर्डेट कैरेक्टर होगा। इसके कई सारे एक्सेप्शन हैं, कईयों में टेल। पहले इस डायग्राम पे आ जाते हैं हम बच्चों और देखें, ये रही एनस। पोस्ट एनल टेल का मतलब होता है कि एनस के बाद का ये वाला जो पार्ट होगा इसे हम टेल कहेंगे, और खाली टेल भी नहीं कहेंगे, हम इसको पोस्ट एनल टेल कहेंगे। ये बच्चों नॉन Chordata में भी ये कैरेक्टर नहीं होता है, किसी में भी नहीं होगा। अब आप बोलोगे सर क्यों नहीं होता है? मैं एक काम करता हूँ, ये देखिए मैं एक यहाँ पर अर्थवर्म ड्रॉ कर देता हूँ। तो कि सपोज सर ये अर्थवर्म है, है ना, इसमें सेगमेंटेशन होता है तो मुझे सेगमेंटेशन बनाना पड़ेगा। ये लीजिए, अब ये अर्थवर्म हो गया, यहाँ पे इसका माउथ हो गया और यहाँ इसकी एनस होती है। कोई भी इन्वर्टिब्रेट ले लो बच्चों आप, उनकी जो एनस होगी ना वो एंड में होगी, और एनस के बाद में कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता उनमें, एनस उनके लास्ट वाले पार्ट में जाके होगी। तो if there is nothing after anus तो हम इसके इस पोर्शन को टेल नहीं बोलेंगे कि भाई बॉडी का पिछला पार्ट है, थोड़ा नेरो भी हो गया है तो मैं इसको टेल नाम दे दूँ, नहीं, करेक्ट नहीं है। आप लूजली बोल दो टेल है ये उसकी, वो अलग बात होगी। Scientifically it can not be tail. What is tail? Tail is the post anal part of the body, कि एनस के बाद अगर बॉडी का कोई पार्ट है तो उसे हम टेल कहते हैं। अब यहाँ क्योंकि एनस ही लास्ट उस टर्मिनल एंड पर है, उसके पीछे कुछ है ही नहीं, कोई पार्ट ही नहीं है, तो ऐसे में we can not say that कोई भी इनवर्टिब्रेट जो होगा उसके पास टेल होगी। Tail is a characteristic feature again of chordates, और टेल को हमने फोर्थ कॉर्डेट कैरेक्टर। अब आप बोलोगे सर सांप में क्या सिस्टम है? सपोज ये कोई स्नेक है बच्चों, आ, ये, ये जैसे कोई, ये कोई हमारे पास स्नेक होगा, तो आप बोलोगे सर स्नेक में टेल होती है क्या? तो let me tell you clearly, समझ लीजिए कि टेल सांप जो होते हैं उनकी एनस समवेयर यहाँ होगी उनकी, है ना, यहाँ उनकी एनस होती है। तो इसका मतलब ये वाला जो पार्ट होगा इसको आप टेल कंसीडर कर सकते हो, है ना। पर क्या टेल सभी कॉर्डेट्स में होती है? इवन जैसे अब ह्यूमंस हम बैठे हैं, हमारे पास, हमारे पास टेल नहीं है। फ्रॉग है, फ्रॉग की लार्वल स्टेज में तो टेल होती है, एडल्ट में मेंढक के पास टेल नहीं है। तो टेल के कई सारे एक्सेप्शन होंगे, जहाँ जहाँ एक्सेप्शन आते जाएंगे वहाँ मैं आपको वो एक्सेप्शन बता दूंगा। Is that clear बच्चों, समझ में आया? तो मैंने आपको अभी तक, आ, जो बेसिक Fundamental Chordate Characters हैं वो बता दिए, और which is the fourth chordate character वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर लिया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम शुरुआत करेंगे जो जनरल कैरेक्टर्स हैं कॉर्डेट के, उसके बारे में डिस्कस करेंगे।